प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था individual differences in human functioning, assessment of psychological attributes, some domains of psychological attributes and assessment methods. तो अब डिस्कस करते हैं intelligence and theories of intelligence. तो जैसा कि हमने डिस्कस किया था, INTELLIGENCE हमारी वो कैपेसिटी है जिसके थ्रू हम वर्ल्ड को समझते हैं, यानी कि कितना लॉजिकली, कितना क्रिटिकली हम थिंक कर पाते हैं। और जब हम किसी भी चैलेंजिंग सिचुएशन में होते हैं तो वहाँ पे जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज होती हैं उन्हें कितना इफेक्टिवली यूज़ करके हम उन चैलेंजेस के साथ में डील कर पाते हैं। मतलब एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बिहेवियर अडेप्ट करने की एबिलिटी को कहा जाता है INTELLIGENCE, कि जो जितना ज़्यादा सॉल्यूशन ओरिएंटेड है वो उतना ही ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है। अब अगर बात करें कुछ अर्ली INTELLIGENCE थ्योरिस्ट्स की, तो Alfred binet पहले साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने INTELLIGENCE पे काम किया। He defined intelligence as the ability to जज well, understand well and reason well. मतलब जब किसी पर्सन के अंदर ये एबिलिटीज़ होती हैं कि किसी इवेंट को, किसी सिचुएशन को, किसी प्रॉब्लम को कितना बेहतर तरीके से वो समझ पाता है, कितना प्रॉपरली, कितना लॉजिकली वो तर्क कर पाता है, कि किसी भी बात को, किसी भी सिचुएशन को एक्सेप्ट करने से पहले वो उसकी प्रॉपर रीजनिंग करता है, खुद से क्वेश्चनिंग करता है, उसे क्रिटिकली एनालाइज करने की कोशिश करता है, then वो चीज़ों को जज करता है। तो जब किसी पर्सन में ये एबिलिटीज़ होती हैं तो उसे कहा जाता है intelligent person according to Alfred Binet. अब बात करते हैं Wechsler की। Wechsler के according intelligence global and aggregate capacity है किसी इंडिविजुअल की, जिसके अकॉर्डिंग वो रैशनली थिंक कर पाता है, पर्पसफुली एक्ट कर पाता है और इफेक्टिवली डील कर पाता है अपने आसपास के एनवायरनमेंट से। फॉर एग्जाम्पल, दो स्टूडेंट हैं, student A and student B. दोनों ही डिसाइड करते हैं किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्लियर करने का। तो स्टूडेंट ए जब डिसाइड करता है उस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्लियर करने का, तो वहाँ पे वो काफ़ी प्रैक्टिकल होकर सोचता है कि इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए क्या प्रोसेस वो फॉलो करेगा और क्या उसकी स्ट्रेंथ है, क्या उसकी वीकनेसेस हैं, कि एग्जैक्टली कितने अटैम्प्ट देगा वो इस एग्जाम के। मतलब बारीकी से वो चीज़ों को समझता है और प्रॉपर प्लानिंग करता है, और प्रॉपर प्लानिंग करने के बाद वो एक्ट करता है पर्पसफुली, मतलब अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग वो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करता है। लेकिन अगर प्रॉपरली प्लानिंग करने के बाद भी उसका जो एग्जाम है वो एक दो अटैम्प्ट में क्लियर नहीं होता है, तो भी वो लोगों की बातों से डिमोटिवेट या एग्रेसिव नहीं होता है, बल्कि वो बिहेवियर अडेप्ट करता है एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, कि उसे किसी को भी बोल के रिप्लाई नहीं देना है, बल्कि उसे इस सिचुएशन में शांत रहना है और अपने एक्शन से रिप्लाई देना है। तो स्टूडेंट ए की पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं उस एग्जाम को क्लियर करने की, क्योंकि उसका जो फोकस है वो आउटकम से ज़्यादा प्रोसेस की तरफ है। वो एनालाइज करता है अपनी मिस्टेक्स को कि उसने प्रॉपर प्लानिंग की, उसके बाद भी उसका एग्जाम क्लियर क्यों नहीं हो पा रहा है। तो वहाँ पे वो प्रॉपरली समझने की कोशिश करता है कि आखिर वो मिस्टेक कहाँ पे कर रहा है और लगातार उन मिस्टेक्स को सुधारने की कोशिश करता है।
वहीं जो स्टूडेंट बी है उसने भी डिसाइड किया है उस एग्जाम को क्लियर करने के लिए, लेकिन स्टूडेंट बी का जो फोकस है वो प्रोसेस से ज़्यादा आउटकम्स की तरफ है कि ये पर्टिकुलर एग्जाम क्लियर करके उसे ये पर्टिकुलर जॉब मिलेगी। लेकिन वो लॉजिकली प्रोसेस को समझने की कोशिश नहीं करता कि, कि आखिर किस प्लानिंग के तहत वो इस एग्जाम को क्लियर करने वाला है। वो खुद से क्वेश्चनिंग नहीं करता कि क्या उसकी स्ट्रेंथ है, क्या उसकी वीकनेस है, कितने वो अटेम्प्ट देने वाला है इस पर्टिकुलर एग्जाम को, कि क्या वो एक्चुअल में इस एग्जाम को देना भी चाहता है या जस्ट किसी इन्फ्लुएंस में उसने डिसाइड किया है कि उसे एग्जाम क्लियर करना है। तो जब उसने लॉजिकली चीज़ों को समझा ही नहीं तो फिर वो एक्ट भी नहीं कर पाता पर्पसफुली, मतलब बहुत रैंडम तरीके से वो स्टडी करता है क्योंकि कोई फिक्स प्लान उसने बनाया ही नहीं। तो जब उसने लॉजिकली सोचा ही नहीं, खुद से प्रॉपरली क्वेश्चनिंग ही नहीं की, प्रॉपरली प्लानिंग ही नहीं की उसने उस एग्जाम को क्लियर करने के लिए, तो ना ही तो वो पर्पसफुली एक्ट कर पाता है और ना ही फिर वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट से इफेक्टिवली डील कर पाता है कि वो अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बिहेवियर अडेप्ट ही नहीं कर पाता और लोगों की बातों से डिमोटिवेट होकर फाइनली क्विट करने का वो डिसाइड कर लेता है। तो यही डिफाइन करती है Wechsler की डेफिनेशन कि intelligence global and aggregate capacity है किसी इंडिविजुअल की जिसके अकॉर्डिंग वो रैशनली थिंक कर पाता है, पर्पसफुली एक्ट कर पाता है और इफेक्टिवली डील कर पाता है अपने आसपास के एनवायरनमेंट से। देन Gardner और Sternberg ने थोड़ा और मॉडिफाई किया INTELLIGENCE की डेफिनेशन को कि INTELLIGENCE का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि आप अपने एनवायरनमेंट को अडेप्ट कर पाओ, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बिहेवियर अडेप्ट कर पाओ, बल्कि ज़रूरत के अकॉर्डिंग एनवायरनमेंट को मॉडिफाई करना, उसे शेप करना भी INTELLIGENCE में इंक्लूड होता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी कुछ दिन पहले लॉकडाउन की सिचुएशन थी, सभी स्कूल्स एंड कॉलेजेस को बंद कर दिया गया था। तो यहाँ पे सिचुएशन और एनवायरनमेंट को सिर्फ अडेप्ट करना काफ़ी नहीं था, बल्कि ज़रूरत थी चीज़ों को मॉडिफाई करने की। इसीलिए चीज़ों को मॉडिफाई किया गया, स्टडी को ऑफलाइन से ऑनलाइन में शिफ्ट किया गया। तो Gardner एंड Sternberg की डेफिनेशन यही कहती है कि सिर्फ एनवायरनमेंट को अडेप्ट करना, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बिहेवियर अडेप्ट करना काफ़ी नहीं है, बल्कि टाइम टू टाइम नीड के अकॉर्डिंग चीज़ों को मॉडिफाई करना भी जरूरी होता है। Now come to the theories of intelligence. तो अलग अलग टाइम पे अलग अलग साइकोलॉजिस्ट ने अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से INTELLIGENCE को डिफाइन किया, जिन्हें कि फिर बाद में दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, जिसमें कि एक तो है साइकोमेट्रिक अप्रोच और दूसरी है Information processing approach. तो पहले बात करते हैं साइकोमेट्रिक अप्रोच की। साइकोमेट्रिक अप्रोच को स्ट्रक्चरल अप्रोच भी कहते हैं क्योंकि इस अप्रोच का जो फोकस है वो INTELLIGENCE के स्ट्रक्चर की तरफ है। ये अप्रोच INTELLIGENCE को कंसीडर करती है as an aggregate of abilities, मतलब set of abilities, collection of abilities. साथ ही ये अप्रोच किसी भी इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस को एक्सप्रेस करती है in terms of single index of cognitive abilities, कि किसी भी इंडिविजुअल में जितनी भी एबिलिटीज होती हैं उन सभी का जो टोटल स्कोर होगा वो स्कोर बताएगा उस इंडिविजुअल का INTELLIGENCE लेवल।
अब बढ़ते हैं Information processing approach की तरफ। तो इस अप्रोच का जो फोकस है वो इस बात की तरफ है कि जब लोग किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो क्या प्रोसेस वो फॉलो करते हैं, किस तरह की रीजनिंग करते हैं, कि जो इन्फॉर्मेशन उनके पास अवेलेबल होती है उसे कितना इफेक्टिवली यूज करके वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं, मतलब क्या प्रोसेस फॉलो करते हैं वो किसी काम को करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये पूछा जाए कि लेफ्ट हैंड कौन सा है और राइट हैंड कौन सा है तो इसका जवाब कोई भी इजीली दे देता है। लेकिन वहीं अगर ये पूछा जाए कि दायां हाथ कौन सा है और बायां हाथ कौन सा है तो इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन वहीं अगर इसे ऐसे याद किया जाए कि जब हम अपने दोनों हाथों से ऐसी शेप बनाते हैं तो जो हमारा लेफ्ट हैंड है उससे बी के जैसी शेप बनती है और जो राइट हैंड है उससे डी के जैसी शेप बनती है। तो ऐसे बी से बायां और डी से दायां हम इजीली याद रख सकते हैं। तो जो हमारा लेफ्ट हैंड है वो बी के जैसी शेप बनाता है तो वो होता है बायां, और जो हमारा राइट हैंड है वो डी के जैसी शेप बनाता है तो वो होता है दायां। तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल के थ्रू कोई भी याद रख सकता है कि दायां हाथ कौन सा होता है और बायां हाथ कौन सा होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो प्रोसेस होता है वो अपने आप में इम्पोर्टेंट होता है कि किसी काम को किस तरह से किया जा रहा है, क्या प्रोसेस फॉलो किया जा रहा है किस काम को करने के लिए। तो जो ये अप्रोच है Information processing approach, इसका जो फोकस है वो इसी बात की तरफ है कि कोई इंटेलिजेंट पर्सन किसी काम को किस तरह से करता है, मतलब किसी काम को करने के लिए क्या प्रोसेस वो फॉलो करता है। Then ये थ्योरीज कवर होती हैं इन अप्रोचेज में, जिन्हें कि हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो पहले डिस्कस करते हैं साइकोमेट्रिक अप्रोच में कवर होने वाली थ्योरीज को। सबसे पहले बात करते हैं यूनिफैक्टर थ्योरी की, जिसे कि वन फैक्टर थ्योरी या सिंगल फैक्टर थ्योरी भी कहते हैं, जिसे दिया था Alfred binet ने। जैसा कि Alfred binet फर्स्ट साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने INTELLIGENCE पे काम किया। इन्होंने लोगों को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया, मोर इंटेलिजेंट और लेस इंटेलिजेंट इंडिविजुअल्स। इनका कहना ये था कि एक ही सिमिलर सेट ऑफ एबिलिटीज होती हैं जिसके थ्रू कोई इंडिविजुअल किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, यानी कि जनरल फैक्टर। तो मतलब एक ही फैक्टर होता है जनरल फैक्टर, जिसकी वजह से कोई इंटेलिजेंट होता है। कि मतलब अगर कोई इंडिविजुअल किसी एक काम को अच्छे से कर सकता है तो वो हर काम को अच्छे से कर सकता है। मतलब या तो वो हर काम में अच्छा होगा या तो वो किसी भी काम में अच्छा नहीं होगा। खैर बाद में इस थ्योरी को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। तो बढ़ते हैं अगली थ्योरी की तरफ। नेक्स्ट थ्योरी है टू फैक्टर थ्योरी, जिसे कि दिया था चार्ल्स स्पीयरमैन ने। तो जैसा कि इस थ्योरी का नाम टू फैक्टर थ्योरी है, तो इस थ्योरी का मानना यह है कि कोई एक फैक्टर नहीं बल्कि दो फैक्टर शामिल होते हैं INTELLIGENCE में। पहला जनरल फैक्टर जिसे कि जी फैक्टर भी कहते हैं और दूसरा स्पेसिफिक फैक्टर जिसे कि एस फैक्टर भी कहते हैं। जी फैक्टर जो कि हेरिडिटी से मिलता है और एस फैक्टर जो कि सीखा जाता है, मतलब कोई स्किल डेवलप किया जाता है। तो मतलब हमारी डेली लाइफ की नॉर्मल सभी एक्टिविटीज़ को करने में जी फैक्टर हेल्प करता है और एस फैक्टर हमें हेल्प करता है किसी स्पेसिफिक फील्ड में एक्सेल करने में।
फॉर एग्जाम्पल, कोई पर्सन अपनी डेली लाइफ के सभी काम नॉर्मली कर लेता है, लेकिन एक काम जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है वो है कि वो किसी भी डिस्प्यूट को बहुत ईजीली रिजॉल्व करा देता है, मतलब लड़ाइयों को काफ़ी ईजीली सॉल्व करा देता है वो। तो मतलब जो वो अपने डेली लाइफ के जितने भी काम हैं उन सभी को नॉर्मली कर लेता है, तो ये तो हुआ उसका जनरल फैक्टर यानी कि जी फैक्टर। और जो एक चीज़ उसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी है वो है कि वो किसी भी डिस्प्यूट को काफ़ी ईजीली रिजॉल्व करा देता है, तो ये हुआ स्पेसिफिक फैक्टर यानी कि एस फैक्टर। सो ये थी टू फैक्टर थ्योरी। तो साइकोमेट्रिक अप्रोच की बाकी बची हुई तीन थ्योरीज को डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।